हेलो अव्रीवान वल्कम टू वाई चैनल यह देखिए फ्रेंड्स आज मैं चार चुनियों से आपको बहुत ही प्यारा सा यह राउंड शेप में डिजाइन बनाना सिखाऊंगी बिल्कुल ही जैपुरी लुक में यह बनेगा और आप कितने भी इसमें आप कलर लगा सकते हो अलग अलग कली अलग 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 रंगों से भी बना सकते हो जो भी आपकी 24 हो आप इसमें रंग अपनी पसंद से भर सकते हो तो सबसे पहले हम इसमें फंदे डालेंगे आठ रंबर की मैंने इसमें निडल्स का यूज किया है तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम इसमें फंदे डालेंगे फंदे मैं आपको बिल्कुल ही सिंपल तरीके के बताऊंगी जो भी मेरी बेहने बिगनर्स हैं वो भी आसानी से बना ले सबसे पहले हम एक नोट लगाएंगे एक नोट से हो गया यह देखे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोदा पंदरा सोला सत्रा ठारा उननिस बीस एक्किस वाईस झाद तेयस और चोविस चोविस में मानने फंद्रिस में डालनी है 8 के मल्टिपल में आपने इसमे फंदर डालनी है तो फ Town हम इसकी बहुत ही आरामसे बनाएंगे जब हम इस तरीके से फंदे डालते हैं तो फर्स्ट रो आप ऐसे बेसिक रो है ये बिल्कुल ही आप इसको आराम से बनाएए अगली रो से फिर हम इसमें अपना डिजाइन डालना स्टार्ट करेंगे ये देखें फर्स्ट रो में आपका टाइम लगेगा फिर ये उपर बहुत ही जल्दी जल्दी बनके आपका कम्प्लीट होगा ये देखें और जो भी मेरी बैने हैं नेटिंग सीखना चाती हैं बनाने का मन करता है बनाना नहीं आता तो फ्रेंड्स दो बजे लाइव वीडियो में आप ज्वाइन करना लाइव वीडियो में में बहुत ही एजी एजी डिजाइन सिखाती हूँ और पूरा बना के दिखाती हूँ जो आप मेरे साथ साथ भी बना लोगे ये देखिए कितने सुन्दर इसकी लुक है आप देख सकते हो थोड़े थोड़े आपके पास कपड़े की पट्टी बची है तो आप अलग अलग कली में मैंने सारी कलियो में तीन तीन कलर लगा रखे हैं आप अलग अलग कलर भी लगा सकते हो अब देखिए जो हमने नोट लगाया था उसको भी हम ऐसे बना लेंगे ध्यान से देखिए लास्ट बाले को भी ऐसे हमने बना लिया ये देखिए पलट लेंगे और इसको जब भी फ्रेंड्स हम साड़ी और चुन्नी से बनाती हैं तो नोट नहीं लगाते और कोई भी पट्टी आपको नजर नहीं आएगी सारी पट्टी हम इसको फस्ट वाले को ऐसे उतार लेंगे इसको हम एक साइड से बनाएंगे एक साइड से ऐसे उतार लेंगे यह देखिए इस तरीके से आपने इसको बनाना है बहुत ही आसान डिजाइन है और बहुत प्यारा लगता है बनके 8-8 के multiple में आप इसमें फंदे डालिएगा और आप इसको जितना मर्जी बड़ा बना सकते हो और जितने मर्जी आप इसमें color लगा सकते हो बड़ा बनाओगे तो ज़्यादा आप इसमें color एड़ कर लोगे लास्ट के 8 फंदे 1,2,3,4 एक फंदा हम और बना लेंगे जब लास्ट के 8 फंदे आपके पास बच जाएं तो यहाँ से आपने दूसरा color लगाना है कोई भी color लगा लेजिया और इस कपड़े की पट्टी को भी हम इसी के अंदर ऐसे रोल कर लेंगे देखे, 2,3,4,5 और 6 दो फंदे हम पिछे छोड़ देंगे और हम यहीं से वापस मुड़ जाएंगे ध्यान से देखिए, सीधी साइड से जो फंदा जिस color का होगा आपने उसी color से इसको बनाना है यह देखिए, अब पट्टी को पीछे करेंगे और पीछे से ऐसे cross करके दूसरी पट्टी को औरेंज वाले को आगे लेके आएंगे cross आपने दोनों साइड से करना है बहुत इस सफाई के साथ हम इसको बना के complete करेंगे यह देखिए, सीधी साइड से हमें कुछ नहीं करना सीधी साइड से हमने ऐसे ही इसको बनाना है और यह देखिए, यह मेरे पास चुनने थी फ्रेंड्स अगर आप साड़ी से बनाओगे तो लंबी लंबी पट्टिया निकलेंगी इस तरीके से फिर आपने इसमें जोइंट लगाना है यह देखिए सारे इफंदे हम इस तरीके से बना लेगे किनारे वाले को आप ऐसी भी कर सकते हो इसको हम इस साइड से ऐसे ही उतार लेगे इसको हम एक साइड से बनाएंगे एक साइड से ऐसे ही उतार लेगे तो बहुत ही हमारी किनारे की फिनिशिंग आएगी इस साइड से हम इसको ऐसे बना लेगे कई बार क्या होता फ्रेंड्स कपड़े की पट्टी है तो हमारी अटक जाती है तो आप ऐसे थूड़ा साइस को लूज कर ले ना निंडल को डालके आप देखिए फिर से हम नीचे तक जाएंगे बनाते हुए अभी हम एक ही कलर हमने इसमें एड़ किया है एक कलर की फ्रेंड्स हम दोनों साइड से गिनेंगे तो छेचे रोग निकालते हैं उसके बात फिर हम अपना उपर दूसरा कलर लगाएंगे अब देखिए इस दो फंदे जब हमारे बच जाएंगे तो हम इनको ग्रिंड में कनवर्ट कर लेंगे यह देखिए दो तीन चाल पांच और छे दो फंदे हमने फिर से छोड़ दिये और हम यहीं से वापस मूड जाएंगे सिर्धी साइड से मैं इस रोखों बना के कम्प्लीट करूंगे यह देखिए किनारे वाले को हम इस साइड से ऐसे ही उतार लेंगे पलट लेंगे इस साइड से हम इसको बना लेंगे यह देखिए फर से हम नीचे तक इसको बना लेंगे यह देखिए और इसको हम ऐसे दो फंदे फिर से यहाँ पर कनवर्ट कर लेंगे देखिए दो तेन चार पांच और छे और यही से वापस है मूट जाहेंगे सिद्धी साइड से इस रोखों में उतारके कंप्लेट करूंगे यह देखिए इसको आप ऐसी ही उतार लीजिए आप देखिए यह हमारा ग्रीन कलर की एक, दो, तीन, तीन लाइन हमारी यह बन गई है इस साइड से अगर यह लाइन गिने तो तीन, तीन बन गई है और टोटल आपने इसकी निडल्स गिनने दोनों साइड से तो 6 रो हमने इसकी निकाल लिए है अब देखिए हम एक कलर इसमें और एड करेंगे अब हो कैसे करेंगे द्यान से देखिए जितने भी फ्रेंड्स आपने इसमें फंदे डालने हैं आठ के मल्टिपल में फंदे डालके और आप इसको बना सकते हो बनाने का तरीका सेम है जितना भी आपको बड़ा बनाना है आप उपर इस तरीके से इसमें कलर एड करते जाएए यहां से दो फंदे जब मेरे बच जाएंगे तो मैं इसमें एक कलर और इसमें मैं एड़ करूँगी और इस पट्टी को भी मैं इसी के अंदर ऐसे लपेट लूँगी यह देखिए दो तीन चार पांच और छै दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे और हम यहीं से वापस मोड़ जाएंगे पिछे से औरेंज आगे लेके आएंगे पट्टी को क्रोस करके और यह देखिए ओपर के फंदे हम उल्टे उल्टे बना देंगे किनारे वाला फंदा हम ऐसे ही उतार लेंगे यह देखिए ऐसे आपकी चोटी सी बनती जाएगी और इस साइड से हम इसको बना लेंगे जैसे हमने नीचे ग्रीन की बनाई है इसमें भी हम टोटल दोनों साइड से गिनके छे रोग निकाल लेंगे और हर बार दो फंदे उपर की तरफ बढ़ेंगे अब यह देखिए फिर से एक दो तेन चार पांच और छे उपर अगर आपका बड़ा हो तो फ्रेंड्स आप नीचे वाले कलर को उपर रिपीट भी कर सकते हो वो आपके अपनी 24 है आपको इसमें कैसे कलर लगाने है लगाने का तरीका मैंने आपको बता दिया है इस तरीके से आपने इसमें कलर एड़ करते जाना है यह देखिए पिछे कर देंगे पिछे सी पट्टी को आगे लेके आएंगे देखिए इसकी चार टोकटार ली है एक बार और हम इसको ऐसे ही बनाएंगे फिर इसमें हम उपर एक कलर अपना और एड़ करेंगे कि देखिए दो फंदे उपर की तरफ और इंजी के फिर से हम ब्लू में कंवर्ट कर देंगे कि तेन चार पांच और छे इस देखिए इस साइड से भी हम इसको बना लेंगे तो छे रो हमने इसकी निकाल दी पिछे से गिने तो देखिए एक दो तीन इसी तरीके से आपने इसमें उपर की तरफ पढ़ना है और कलर एड़ करते जाना है और इसको आपने ऐसे ही बनाना है अब देखिए अब हम इसमें कलर और एड़ करेंगे तो एक दो तेन चार इस पटी को भी आपने इसी के अंदर ऐसे रोल करना है दो तीन चार पांच और छे दो फंदे हम फिर से छोड़ देंगे बहुत आसान डिजाइन है जो भी मेरी बैने थोड़ा बहुत भी उल्ठा सीधा बना लेती हैं वह भी इस डिजाइन को भूत ही अच्छे से आराम से बना लेंगी यह देखिए उपर आ गए हां हम बिल्कुल एक और दो यह देखिए दो दो तीन च्यार पांच और छे दो हमने फिर से छोड़ दिए यह देखिए लास्ट दो फंदे हमने इसमें एड करने हैं और एक बार का हमारा यह डिजाइन बनके कंप्लेट हो गया बहुत ही प्यारा डिजाइन है बहुत ही आसानी के साथ आप इसे बना लोगें यह देखिए अब लास्ट के दो फंदे भी हम इसमें इस तरीकी से पट्टी को करेंगे इसमें एड कर लेंगे देखिए दो तीन चार पांच और छे उपर फ्रेंड्स मेरे फंदे आपे खतम हो गए आपके ज्यादा फंदे का बनाओगे तो इसी तरीके से आपने उपर इसमें कलर एड करने हैं नीचे वाला भी कोई भी कलर आप दुबारा रिपीट कर सकते हो जैसे कलर कंटास्ट आपको पसंद है आप अपनी पसंद से इसमें कलर लगाईए यह देखिए एक बार की हमारी पत्ती बनके कंप्लीट हो गई है आप देखिए हम क्या करेंगे नीचे तक सारे फंदे हम औरंज से बना लेंगे जितने भी आपके पास फंदे हो सारे फंदे हम ऐसे बना लेंगे एक कली हमारी बनके कंप्लीट हो गई अगली कली की फिर से हम जैसे हमने इसकी स्टार्टिंग की थी ऐसे ही हम कली के स्टार्टिंग करेंगे बहुत ही प्यारा यह राउंड शेप में बनके कम्प्लीट होगा और बहुत ही जल्दी जल्दी आप इसको बना लोगे यह देखिए लास्ट वाले को भी हम बना लेंगे इस साइड से भी इस रोको बनाएंगे और यह देखिए एक बार फिर से मैं आपको इसमें जॉइंट लगाना बता दूँ जब इतनी आपकी पट्टी बच जाए तो आपने दूसरी पट्टी लेनी है और इस तरीके से इसमें रखके ऐसे जॉइंट लगाना है यह देखिए जिस कलर से आप फंदे डालोगे फ्रेंड्स वो कलर आपका इसमें ज्यादा लगेगा जो भी आपके पास ज्यादा हो वो उसी कलर से आप फंदे डालिएगा बीच में डिजाइन में हमारा बहुत ही थोड़ा थोड़ा लगेगा छोटी छोटी पट्टियां भी आप लगा के डिजाइन बना लोगे लेकिन जिस से आप फंदे डालोगे ये कलर पूरे में चलेगा और ये ज्यादा लगेगा इस चीज का भी आपने द्यान रखना है ये देखिए ये पट्टि हमारी अब बनके कम्प्लीट हो गई अब हम क्या करेंगे फिर से हम नीचे से यहां से स्टार्टिंग करेंगे अगर अगली पत्ति में आपने अलग कलर लगाने हैं तो वह आप लगा सकते हो और इनी को रिपीट करना है तो वह कैसे करना है ये देखिए सोरी फस्ट वाले को हम बनाएंगे क्योंकि उस साइड से हमने ऐसे ही उता रहा था इसको और ये हैं आपके इनको आप ऐसे उपर साथ साथ लेके चलना सारे फंदे नीचे तक बना लेंगे जब आठ फंदे बच जाएंगे फिर से हम इसमें कलर एड करेंगे देखिए दू चार छे आठ एक फंदा और बनाएंगे और ये ग्रीन वाला कलर हमारा यहीं है तो यहीं से हम इसके देखिए एक दो तेन चार पांच और छे फिर से हमने इसमें एड कर लिया इस साइड से भी हम जो जिस कलर का है उसी कलर से बना लेंगे इसवे देखिए तो आजवी आद तो पम ख़ए ते दोsix देखिए यदेएंडे लेंगेू ड़ु至 उसे एल देता Commissioner इसको आपने इसी तरीके से बनाना है जैसे हमने नीचे बनाई है इसी तरीके से फ्रेंड सामीज में इसमें तीन तीन लाइन बनाते हुए उपर की तरफ जाएंगे जब पूरा आप बना लोगे तो इस तरीके से इसकी लुक आएगी और लास्ट में आपने सारे फंदे बंद करके इसकी सिलाई करनी है इस तरीके से आपने इसमें फंदे बंद करने है जो भी मेरी बिगनर्स में नहीं है कई बार कॉमेंट आते हैं कि मैं हम फंदो का क्या करें तो इस तरीके से आपने ये सारे इफंदे ऐसे बंद करें, ये देखिए, दो का एक करती हुए, वापस डाल लेंगे, फिर से दो का एक करेंगे, वापस डाल लेंगे, फिर से दो का एक करेंगे, वापस डाल लेंगे, ये देखिए, इस तरीके से सारे इफंदे हम अपने बं कर लेंगे बहुत ही प्यारा डिजाइन है आप एक बार फ्रेंड से इसको जुरूर ट्राई करना अच्छे से मैंने इसको समझाया है फिर भी कोई अगर आपको प्रोब्लम आए जो भी मेरी बेने बिगनर्स हैं तो आप मुझे कॉमेंट करके पूछ सकते हो यह देखिए सारे इफंदे इस तरीके से हम बंद कर लेंगे यह देखिए और लास्ट वाले इसमें से हमेंसे निकाल देंगे और यह मैंने इतना थ्रेड रखा है इससे हम इसकी उल्टी तरफ से यहां से लेके यहां तक इसकी सिलाई कर देंगे तो फ्रेंड्स आपको डिजाइन कैसा लगा मुझे कॉमेंट करके जुरूर बताईए पसंद आया हो तो प्लीज इसे लाइक कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफकेशन आखो सबसे पहले मिले तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नए डिजाइन के साथ थैंक्यू